नमस्कार, स्वागत आप सभी का। मैं हूं आपके साथ प्रतीक्षा और आज एक बार फिर देश की बड़ी खबरों के साथ हम हाजिर हैं। Panchayati Times कोशिश करता है कि एक क्लिक में आपको देश की बड़ी खबरें पहुंचा सके। इसी कड़ी में सबसे पहली खबर की बात करेंगे। आपको बता दें कि SC/ST Act में फिलहाल सरकार अध्यादेश लाने नहीं जा रही है और दूसरे विकल्पों पर सरकार सोचेगी। दरअसल 20 मार्च को supreme court ने एक फैसला दिया था जिसमें यह कहा गया था कि SC/ST Act के तहत तुरंत गिरफ्तारी नहीं होगी, तकरीबन सात दिन तक जांच के बाद गिरफ्तारी की जाएगी, जिसको लेकर देश भर में बवाल भी हुआ था। उस बवाल के बाद सरकार ने अपना स्टैंड लेते हुए पुनर्विचार याचिका supreme court में दायर की थी। आपको बता दें कि पुनर्विचार याचिका के लिए कहा जाता है कि तकरीबन 90% पुनर्विचार याचिका विफल होती है, क्योंकि ये पुनर्विचार याचिका उसी पीठ के पास जाती है जिसने कि फैसला दिया होता है। अब supreme court के जज जब एक बार फैसला दे चुके हैं और उसके बाद उनको पुनर्विचार करने के लिए कहा जा रहा है, तो निश्चित तौर पर 90% चांसेस ऐसे होते हैं कि वो उस पर हाँ नहीं करेंगे। इस लिहाज से आज सरकार ने ये ऐलान किया है कि जो अध्यादेश लाने की उनकी कोशिश थी, प्रयास था, उस पर अभी वो जल्दीबाजी नहीं दिखाएंगे और कुछ दूसरे विकल्पों को तलाशेंगे, दूसरे बातचीत का जरिया निकालेंगे, उन विकल्पों को तलाशेंगे। हालांकि सूत्र ये भी कह रहे हैं कि मानसून सत्र जैसे ही शुरू होगा अध्यादेश भी लाया जा सकता है। लेकिन फिलहाल आज के दिन की बड़ी खबर यह है कि SC/ST Act में फिलहाल सरकार कोई जल्दीबाजी नहीं कर रही है और किसी भी तरह से अध्यादेश लाने की कोई तैयारी नहीं है। और अगली खबर का रुख कर रहे हैं। आपको बता दें कि 28 मई को जो उपचुनाव हुए थे उसमें आज रीपोलिंग हो रही है। कैराना की कुछ सीटों पर, कुछ बूथों पर लगातार ईवीएम मशीन के खराब होने की खबर आई थी, जिसको चुनाव आयोग ने गर्मी वजह बताया था कि मशीनें गर्मी की वजह से खराब हो गई हैं, जिसकी काफी आलोचना भी हुई थी। बहरहाल आज की खबर यह है कि बहत्तर बूथों पर आज रीपोलिंग हो रही है, जिसमें से कि अड़सठ बूथ सहारनपुर के हैं और शामली के पांच बूथ हैं जहां पर कि ये रीपोलिंग की जा रही है। आज तीन बजे तक तकरीबन 50% वोटिंग इन बूथ्स पर हो चुकी थी। आज वापस रीपोलिंग इन बूथों पर हो रही है। पुनर्मतदान इन बहत्तर बूथों पर आज किया जा रहा है। अगली खबर का रुख कर रहे हैं। देश में बैंक कर्मचारी हड़ताल पर हैं। जी हां, देशव्यापी हड़ताल आज बैंक कर्मचारियों की है। वेतन संबंधी कुछ मांगों को लेकर 30 और 31 तारीख बैंक कर्मचारियों ने हड़ताल का दिन चुना है। हालांकि इसे लिए गैर सरकारी और सरकारी संस्थानों में वेतन का भी वक्त होता है, ये इस लिहाज से भी ये दिन चुना गया है ताकि परेशानी पूरी तरह से नजर आए। हालांकि परेशानियां नजर आना शुरू हो चुकी हैं। एटीएम पर जो निर्भरता थी वो भी खत्म होती दिख रही है, क्योंकि एटीएम में भी पैसे खत्म हो रहे हैं। देशव्यापी हड़ताल बैंक कर्मचारियों की वेतन संबंधी लेकर आज देश की बड़ी खबरों में शुमार है।
अगली खबर किसानों से जुड़ी हुई, और ये खबर भी आम लोगों से जुड़ी हुई है, इसलिए क्योंकि पंजाब, हिमाचल प्रदेश और हरियाणा के किसान नेताओं ने कहा है कि 1 से 10 तारीख तक दूध और सब्जियों का जो पूर्ति, उन दूध और सब्जियों की जो पूर्ति थी वो बंद कर दी जाएगी उनकी तरफ से। उनकी भी सरकार से कुछ मांगे हैं जिन्हें लेकर वो इस तरीके की या कह लीजिए चेतावनी दे रहे हैं या यूं कहिए कि धमकी दे रहे हैं कि 1 से 10 तारीख के बीच में दूध और सब्जियों की सप्लाई बंद कर दी जाएगी। आम लोगों से जुड़ी ये भी खबर है, परेशानी का सबब बन सकता है ये मामला अगर 1 से 10 जून तक किसान नेताओं ने जो चेतावनी दी है उसे वो पूरा करते हैं तो। नजर हमारी इस खबर पर बनी रहेगी। आज की एक और अहम और बड़ी खबर आपको बता दें, विराट कोहली अब आज एक वीडियो शेयर करते हुए कह रहे हैं कि वो जल्द ही स्वस्थ होने की कोशिश कर रहे हैं। आपको बता दें कि बीसीसीआई ने चैंपियंस लीग में उनके ना खेलने की जो खबर थी उसको साझा किया था मीडिया के साथ, और उन्होंने कहा था कि कंधे की चोट की वजह से विराट कोहली इस सीरीज का हिस्सा नहीं बन पाएंगे। लेकिन आज विराट कोहली ने एक वीडियो अपने फैंस के लिए शेयर किया है जिसमें उन्होंने कहा है कि वो कोशिश कर रहे हैं, वो पूरी तरह से आश्वस्त हो चुके हैं कि किसी भी तरह से वो जल्दी से जल्दी ठीक हों और मैदान पर वापसी करें। तो विराट कोहली के फैंस के लिए ये एक अच्छी खबर हो सकती है। चलिए, तो आज देश की जो बड़ी खबरें थी वो हमने आप तक पहुंचाई। कोशिश हमारी ये होती है कि एक क्लिक में आप देश की तमाम बड़ी खबरें देख सकें। ऐसी ही कोशिश हम आगे भी जारी रखेंगे। आपका आने वाला कल आज के दिन से कहीं ज्यादा बेहतर, कहीं ज्यादा अच्छा हो, इन्हीं उम्मीदों के साथ, शुभकामनाओं के साथ नमस्कार, धन्यवाद।